हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं करेला के बारे में आपको बताऊंगा कि करेला कितने औषधीय रूप से भरा हुआ है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं बवासीर के बारे में। तो बवासीर की बीमारी आपको करेला से कैसे ठीक होगा, ये मैं आपको बतलाना चाहता हूँ। तो करेले की पत्तियाँ का ताज़ा रस, जैसे इसका जो पेड़ पेड़ होता है, इसका बेल होता है, तो उसका ताज़ा रस बवासीर में बहुत लाभदायक है। मट्ठे के साथ करेला के पत्तियाँ ताज़े रस के साथ मिला करके और आप कम से कम तो 10 दिन सुबह शाम पिएँ, इससे आपको बवासीर की बीमारी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, कैसे करना है आप ध्यान रखें कि इसकी पत्ती को रस निकालना है और मट्ठे में मिला करके सुबह शाम पीना है, तो इससे आपको बवासीर की बीमारी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, दूसरा है करेले का सेवन से दोषों जैसे फोड़े, फुंसियाँ, खुजली, दाद आदि भी दूर करने में लाभदायक है। तो दोस्तों, वो दाद, खाज, खुजली कैसे आपका दूर होगा कि इसका आप, आप इसका सब्जी, भुजिया, अचार जैसे भी यूज करें, आप यूज करते रहेंगे तो आपको फोड़े, फुंसियाँ, दाद आदि आपको मतलब बीमारी ये नहीं होगी। तीसरा है दोस्तों सांस विकार। श्वास विकार को दूर करने के लिए करेला का रस का इस्तेमाल प्राचीन काल से ही होता आ रहा है। करेले का एक चम्मच रस शहद और तुलसी के रस के साथ इस्तेमाल करने से खांसी, जुकाम, दमे आदि सब आराम हो जाता है। इतना इसमें गुण है। तो दोस्तों, आगे है हैजा। जैसे आपको किसी को हैजे की बीमारी हो जाए, हैजे का मतलब आप समझते हैं या नहीं समझते हैं, हैजे का मतलब है कि उल्टी और दस्त होना, उसको हैजे के नाम से बीमारी जाना जाता है। तो दोस्तों, हैजे के हैजे के अवस्था में क्या करना है कि जैसे अब हम लग रहा है कि किसी भी अब हमारे परिवार को हैजे का उसमें शिकायत है, तो उसको दोस्तों कुछ नहीं करना है, बस सिर्फ करेले के पत्तियाँ को रस आप उसको दो तीन से चम्मच पिला दें। इससे क्या हो जाएगा, आपका उल्टी भी रुक जाएगा और दस्त भी रुक जाएगा। तो अगला है मलेरिया। करेले के पत्ते और काली मिर्च, दोस्तों करेला का पत्ता और काली मिर्च को पीस कर सेवन करने से मलेरिया ज्वर भी ठीक हो जाता है। दोस्तों, वैसे तो इससे और भी कई बीमारियां ठीक होता है, जैसे कि अन्य बीमारी करेले की सब्जी खाने से पाचन शक्ति तीव्र होती है। करेले आधा चम्मच का रस पीने से यकृत ठीक होता है। करेले के पत्ते के रस से पैरों और तलवे में मालिश करने से होने वाले वो जो जलन होती है वो शांत हो जाता है। करेले का रस से गठिया के रोग में भी लाभ होता है। करेले के पत्तों का रस गुनगुने पानी के साथ मिलाकर पीने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। पीलिया होने पर भी बड़े आकार में करेले का सेवन करने से वो भी लाभ होता है। तो दोस्तों, ये हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you.